पुर पच्छीनी बेठक छे अने बेलो वक्ता हो छो गणी वखत पोताने भेहम होई छे के वह सारो सिफाही छो अने पची एक दम आपणने आगर करी दिवामा आवे ठियार खबर पड़े के आपणा भेहमनी कसो टिथाई रही छे आपणा एवा सर्जक चिन्तक मनिसी तरीके प्रतिस्षिछे जेमा आपणे प्रतिनी धी यूप चेत्नानों अनुभव कर्यो आखो देश स्वतंत्रताव माटे आंदोली थतो त्यारे तेवो यूवा निमा प्रवेश्या छे तेजस्वी यूवा नो नव सिक्षण निन दिख्षा पामवा उच्छुक छे अनेक प्रकार ना ग्णान प्रवा होनो तेने परिचाई करो छे उमासंगर भाईना योवन काड़नों समय भारत मा अनेक प्रकार नी अस्थिर्तानों समय पन छे सेहरो पन हजु रचाई रहा छे शिक्षण संस्थावो पन तेनी प्रारंबिक अवस्थावो मा छे तमे जोशो के तेवो पोताना वतंधी निकडे छे अने अमदाबाद मुंबई तेमना निवा स्थड बने छे आप बनने सेहरो एवा छे जिया नवतर शिक्षण नी दिक्षा पामवा अने दिक्षा पामेला अनेक सर्जक विचारक एकत्र थता होई ठया होई उमा संकर भाई अहीं अनेक नो परिचाई केडवे छे अने थोड़ाक मित्रो बनावे छे ए समये एक स्थड थी बीजा स्थड दी दूरता वोची करवा माटे जे समवाद माध्यम हतु ते पत्रों हता उमा संकर भाई स्वयम रजडू प्रकूर्ती ना रही हा एकले गणे स्थड गया छे अने गोष्ठी तेमनो मिजाच छे एकले अनेक साथे समवादो करिया छे तेमना पत्रों एप्थी वदू मनोवरुत्ती अने मनस्थिती ना द्यो तक छे तेवो सिक्षण पाम्या ते समवाई आस्रम साडा होस्टेल मा या रूम भडे राखी भणवानो समवाई छे अने एवामा मैत्री वृत्ती ना जागे तोज नवाई एम कही शकाई के जाहर जीवनना नागरिक बनवानी दिख्षा पामवानो ये समवाई आतो अने आपने जोईये छे के तेवो ग्णान तुशा अने उच्चुक ताथी सबंदो केडवे छे पंडीत यूग पछी नो समवाई छे नवी कविता वार्ता नाटक निवननो पण समवाई छे उमासंकर भाईना सर्वातना वर्ष्रों मा पत्रों जुओ स्वर्वाद्ना वर्ष्रों मां पत्रों जुओ अतों कुटुम्बी जनों पछी जेमने सवती वदू पत्रों लख्या छे ते सुन्दरम ने छे उमासंकर भाई नी जेमाज सुन्दरम ने पण आपने पछी थी उत्तम कवी वार्ताकार विवचक तरीके जान्या उमासंकर भाई ये आत्मक अथा लखी नथी पण विवीतर उपे तेमना आत्मक अथनात्मक लखानों प्रावत छे पत्रों ने पण आपने तेना भाग गण पन पत्रों ते बे व्यक्ति वच्चे ना होई छे आ बे वच्चे केवा प्रकानी अंतरंगता विख्षी छे या केवी अंतरंगता विख्षाववा तेवो उस्षूप छे तेना अधारेज आत्मकथननी मात्रा प्रगठाई सके पत्रमा आत्मकथननी जे मुद्रा छे ते आत्मकथा थी बिन्न छे आत्मकथा सभान पने पोताना जीवन, कारिया, सोमवईदन अने लागनी, विचार ना पसंगी पुर्वक्ना आलेखन्नी निपच छे अने तेमा सेल्फ एडिटिंग भडिज जेतू होई छे, ते कोई आटोमेटिक राइटिंग नो या सर्जनात्मक साइट अनो प्रकार ना थी, पत्रमा पन सेल्फ एडिटिंग तो होवा नुझ, पन साथेज एक खास प्रकार नी अंगत अभियोक्ती पन होवानी, जो खास प्रकार नी अंगरता शक्री ना होई, तो ए पत्रों मा गनिष्ट तानो अनुबाव पढ़ना करी शक्किये, तुमा संकर भाई ने अनेक साथे पत्र वेवार रही हो, अल्बत मुद्रि स्वरू पेतो आपड़ी पासे उग्रिसो अठाविस्ती, उग्रिसो पचास दर्मि के नी व्यक्ति छबी पन स्पस्ट बनी चुकी हैती, उमा संकर भाई नी प्रकुर्ती स्वेर विहार नी न थी, तेवो विचार सील छे, चिंतन सील छे, अने कितलाक आदर्सो साथे जिवानो पसंद करनारा सर्जक छे, तेमना पत्रों मा तेमनी जुदी-जुदी मनो अव पत्रविहवार मां एक जुदा उमाशं करछे, तो स्फटन्तता आंदोलंनी हवा मां तेमना मां जे राष्ट्र भावना औने नागरी कत्तव केडवाहिला स्ये, ते पन पत्रों मां उत्रे से, जो के अही आपणने प्रावत, जे पत्रों छे, तेमा श्वटन्ता आंदोलं गतिविदी, घतना क्रमों औने तेमा शक्रिया निताव विशे खास मड़तु नथी। अरे 1915 सुदिना पत्र माई कोई मोटा आंदोलन ना घतना क्रमों नी कोई क्रिया प्रतिक्रिया ए पत्र माँ आचवा नथी मड़ती। आ पत्र मां गांदी जी ने लखायलो पत्र पण छे, पर तेतो सहीत्य परिशत मां गांदी जी प्रमुपद माटे सक्रिया छे, ते विशेना पोतानों विचारो अने प्रति प्रस्णों ने समावे छे। उमाशंकर भाई स्वटन्तता अंदोलननी सक्रियत आने परिणामे जेल मा रहा छे, पन तेमना केंद्र मातों सहीत्य गार तरीके विकर्षवानी एक लेज छे, औने तेज तेमने संचालीत करा छे। अहीं जे पत्रों छे, तेमा सरूना पत्रों कुटुम्बी जनोंने लखायला होई एवा छे, मोटा भाईने, अन्य भाईयोंने, पिताने, मामाने, फोईना दिकराने, औन तेनी अंदर माने लखायलो होई, भाबीने लखायलो होई, बेनने लखायलो होई, एटल के स्त्री लखाएला होई एवा पत्रा तमने ये वर्सों मां के आखा पुस्तक मां एखाली एक तेमने जोस्ना बेनने लखेलो पत्र छे ये जता आट्या ट्रेंड मां त्यारे लखेलो कदाच कारण मां तो स्त्री शिक्षण नों अभाव अने कुटुम विहवा नों नेत्रितों पुरुसों पासे हतु टे आखा पुस्तक मां पुस्त्री ने वुद्देशी ने लखाएलो पत्रत नती एक यारे अत्यार ना आपड़ा समय ने अंदर जोई तो आपने जराक कि केम आप्रकानू कम्यूनिकेशन शक्या ना थी पॉन पहलोत पत्रों उग्णिशो अठाविस नों छे जे मोड़ा भाईने लखाएलो छे अने ती अंग्रेजी मां लखाएलो छे तमे धारी शको कि तेमना आख़्ा कुटुम मां शिक्षण विशेनी जागरूती छे उम तेमना दरेक पत्रों मां थोड़ा अंग्रेजी सब्दो प्रयो जाएला हाशे हरिश्चंत्र बट तो त्यारे अंग्रेजी साहीते वातनारा थोड़ा साहीते कारों मां अवल गणा एवा अल्बच जैनती दलाल पची एवु मेरी शक्ये पन तेमने उमासंकर भाईये पत्यों की निवडी अशे एवुदारी शकाए मोटा भाई राम संकर जोषी ने लखेला पत्र मां तेवो पोताना सिक्षण नी अनि तेव एड़ाना प्रवास वनी वात लखे जे अनि आस्रम मां रहता घंडी जिनो उल्ले खावे जे उमार संकर भाई त्यारे सारनपुर गासी रामनी पोड मां आदित्य रामना घर मां रहता आता तमें जोषो के तेमना सर्नामा सतत बदलाया छे अमदावाद मां हता त्यारे मिठा खडी ठाडिया अने पचितो वीरम गाम सत्यागरा छाओनी अने तेना जी आगडवधी तिलक रोड पुना आम घणा बदा सेह पुन सुचवाई छे पुन तेमा तमें तेमनो रजर्पाट छे एवु कईशको तेम न थी ते भक्तस थड़ गत छे उमासंकरभाईना पत्रों मां एक कायमी टोन उच्छानों कशुक नवु करवा पामवानों छे शरुना वर्षो ना पत्रों मां तेवो ना लिखी तंग मां उमियासंकरवना वंदे मात्रमू लखेला पत्र माँ ना जै भारतू check पत्र मा आवे छे, पण पेली यववन सहज राष्ट्र प्रेम नी भवुगता हवे नित्री गई छे, सर्वातना वर्षो ना पत्र मा व्यत्त थटू उमासंकर जोसे नू विचार जगत अने पोताना व्यक्तित्वने स्पस्ट करती आत्मा निरिक्षा खुब रस्प्रत छे मोटा भाई होईना दिक्रा ने मामा ने लखेला पत्र मा तेवो आकरापण थाया छे, ने लखे छे, बदोई बाजु मुकी अवल नंबर नी वाणिया सहीव आपरी, आप फुर्च सत्ताना हिमायेतियो ने जीहा जीहा बणवी, परन्तु हुँ एवो वैशिय नसी, ए तम विध्या जे वी मुकति दा, एवी जे गुलामी माँ सड़े छे, तेमने तेमाँ थी विमुक्ति आपनार, अंधिकारमाँ वी ब्रमित कर्नाराओने प्रकास आपी एमाँची उगारनार, गुलेलाने रस्टव सुझारनार, पड़ेलाने हाथ जाली उद्धारनार, विध् अगर लखे छे अंतर आत्माना अवादनी अनुसर नार अने माथे परमात्माने राखी वर्तनार ने शुम अवसाध्य होई शके आ पत्र घणो लांबो छे अने तेमा विद्यार्थियो है जे श्ट्राइक पाड़ेली तेमा ओछ पाड़नार अम्बालाल शारा भाड़नार पुत्र पुत्री हता एवो एट एवो नगर व्यवस्ता अने तेना महाजनोनी वृत्ति प्रवुटी प्रत्ये प्रतिक्रिया आपवा जेतला सबान चे आ पत्रमा एग्ज ग्याए लखे छे पित्रु भक्ति थी चलीत न थौ जोईए छता अंतर आत्माने पसंद पड़त प्रहलादे बार्पण मा पन पिताना अवडा विचारती विरूद वर्तन औ मानुसिक अत्याचारो सहन करीने पन करवानी हिम्मत खेडी हती रावन थी छुटा पड़ता विभीशणे पोताना अंतर आत्मानी शहाय होवाती लेश पन बीक राखिनो थी अने एम करवा थी एने इस्ट प्राप्ती ठाई हती आव आने केह छे के उमार्शंकर ना विद्रो ने जे तर्क नो आधार छे ते पन आपना धर्म ग्रन्थोती पोषित चे आ तेमना समय नो लक्षण छे अने उमार्शंकर भाई मा रामायन महबारत ना संदर्भो अनेक वार आवे छे प्रसंदी ना आरम ना धायके तेमने जे संस्कार रुपे मलू तेनू आपनी नाम छे ए वीती सदी ना जे प्रसंदायका आता तेव आजेता तेव खते गांधी अने शोटंतर ता चड़वट्यू प्रभावित छे एतले लखे बण छे के हिंदने उत्दार्वानी एनामा शक्ती ना होई तो हिंदनों अना जे पानी एटले हिवानुने आलाखे छे के हिंदने उत्दार्वानी एनामा शक्ती ना होई तो हिंदनों अनाज पानी हवा जमी ए बहतर नव आपड़े आप पत्रमा कुर्पलाणी नरिमान महरली वगेरी ना उल्ले को छे कन्यालाल मुन्सी प्रत्य तिवो शरुवाथी सावद अने काई कंसेट्टिका कार छे एटले लखे छे आपड़ ती सत्य बोलाई साचू तो कौन बोले के जेने मोटा थवु होई गन्यालाल मुन्सी जेवा थवु होई ते सत्य बोले भाईयो ने मामाने लखेला पत्रमा आ बधाज मुद्दा जरुरी नोता एवु लाग से कांकि आ लखेलो पत्र तो कुटुम ने लखेलो चे पण ते उमासंकर नामना युवाननी जरुरियाद छे अने छिल्ले पत्र समापनमा लखेई छे के सत्य बस्तु स्पष्ट करवामा लखवामा छूट लिदी होई तो माफी मागवानों मनेतो अधिकार छे जे लिक्तिन कुर्पा कांक्षी उम्यासंकर ना सविनाई वन्दे मात्रापुल। मतलब के विनाई विवेक तो चुकता नती पण जे कहवानों छे ते तो कहे छे तमे आने बदलाती सिक्सित थती जती अने जागरूत व्यक्ति तोने निशानी तरेके पण जोई शको। आपने वची थी तेमनी वार्ताववने नाटक मा कुटूबना पात्रो अने समाधना वर्तन नो आगवू अनुभव करियो तो आ बदलाती सामाजिक चेतना रुपे पन जोई शकाए। तेमाई फोईना दिक्राने लखेला पत्रमा त्यो नानी वए करूणाने परणाववानी जे तजवी चाली रही छे। तेमा करूणानी लागडी सूँँछे ते विशे कोईने दरकारत ने थी। ते विशे प्रचंड रोज साथे लखे छे। लखे छे, जोके हवे बोलवानी पोडी नी पन किम्बत न थी। छता मारो विरोध दर्शाववानों विचार मों रोकी शक्त न थी। नम्र पने हूं पूछू छूं के करूणाने तमे कोई पन दिवस उच्छी लेवा तस्ति लिधी आती। के एने आतला जल्दी थी परणावानी इच्छा हते के केम तमे रूठीने ताबे थवाविशे लखीने चूप रही हाँ। एकनी एक गरेड मा क्या सुटी वई हेरे रहवू छे। आखो पत्र आक्रोष्टी भरेलो छे। ने तेमा त्यारना समाज मा स्त्रीनु मुल्य गेवू छे। तेनुए निरिक्षण उमेरे छे। स्त्रीनी किम्मत आपडे त्या बच्चा जणनार यंत्र सिवाई बिजी कसी नथी। ने बाड़क बाड़ोकोनी किम्मत माबापोने पोताना मगजमा भरायेली आबरुनी खोटी बूने पोश्वाना ओजार सिवाई कसी नथी। आखी स्त्री जाती नी छड़े चोक हसी थाई छे। निरलज अपमान छे। उमासंकर भाई आब अधू लखे त्यारे व्यापक सामाजीक संदर्प साथे लखे जे। ने अचानक मोटा जागुरुत मंजपर्थी बोलता होई एव अनू भवाई छे। उमासंकर भाई मा व्यक्ति माथी अचानक व्याप्ति सुधी विस्तरवानी एकतर्क बुद्धी छे। तेवो हम्मेश एक सामाजीक जागुरुती साथे नू नित्रुत तेम्ना मा रही होचे। तेवो करुणा ना प्रस्टने बहु मोटो बनावे छे। अने तेम्नात पिताने एक जुल्दा पत्रवा लखे चे। पुज्य पितास्री तमने विन्वी ने थाक्यो छता आखरे आ खाडा कान करिया जिवू थाय। महरो पत्र मडे ते पहला तो बार स्वहिगे याशे ने करुणा ना बार वागी गया याशे। कौना वाग काड़ो, ने कौना अपर करोध करो, पन वाग काड़े ने करोध करे हवेशू ओड़े। रुधिनी गुलामी थी शोव आतला तेवाई गया छे के आपने पोता करता, पोता ना करता, रुधिनी रक्षण वधारे सांबरे चे। ये पत्र ने छिल्ली लिटी छे, आम तमने वारम वार गांडा करवानों भाग्य मने मलू छे, ते सारू पोता पर गिन्नातों, उम्या संकर। उम्या संकर भाई ना कुटुम साथे, रुधि साजे केवा संकर सता, ते अहीं जोई शकाई छे, हाँ, पर पच्छी थी जोई शकाई छे, के ते वो मोटा समाज विद्रोही रहा न थी, पत्र मा, तेमनू फोकस सर्जनात्मक्ता तरफ रहे चे, आ पत्र संकलन मा पॉन, पच्छी न थी, पॉन, ओग्रिशो तीस मा, वीरम गामनी काची जेल मा थी, ते वो मोटा बाई न लखे चे, परदेशी कापड होई, केटलू हवे तो जलावी दो, ने खरबचली खादी पेरवानों सरू करो, नहीं तो पच्छी जाओ परदेश, एटले अमे नाम न लई करिये, रामुबाई चेत जो, परदेशी नो मोह हजी होई तो छोड जो, एद पत्रमा लखे छे, छुटो तो थवादो, मेर निर्दार करियो छे, के आपनी, आपना समाद ने, कांतो, कांश मा, अहीं सा, प्रेम ना बर्थी ओगाडी नाखवो, अथवा, हिंसा प्रभाव की बाडी देवो, पन एनो नास तो करोच, ने नवा घाड करवा, लिखी तंग पहला भ्रुकुटी तंग राखे छे, मडवा आउवा नी बिल्कुल जरूर नथी, light प्रवा आउवानी मिल्कुल जरूर नधी, मारी यरोडा बदली थाई, तो पन कोई सफर करवा आवसो नहीं, कांच जोड, खेर, अहीं तेवो समाज चिंतक तरीके ने देश ताजी व्यक्ति तरीके प्रगठाई छे, पन पछी तेवो साहित्य अने सिक्षण ना समाज माज वधु प्रवड तो थाहिला जणाशे, पन अहीं देखा तो मिजाज, तेमने कटो कदी वखते लोग सभामा निर्वाई रिते बोलवा, सुधी लई गयो हाशे, ते पन समझाशे, स्वट्रन्दता अंदोलन मा तेवो उच्रिया छे, एटले राष्ट्र मा आक्रेनों चिं पत्रों अनेक छे, आ पत्र संकलन मा सुंदरम औने पछी हरिचंद्र भट ने लखायला पत्रों नुप्रमाण वधू छे, औने तेना पर्थी तेमनी वच्चे नी निकट्टा पड समझाशे, पन सुंदरम करता हरिचंद्र भट साथे निकट्टा मा एक ठास प्रकार नी अंगत तानों बवाशे, तेमा सहीत्यना प्रस्णों, कुल्टी स्वरूप ना प्रस्णों, सहीत्यना विहवार ना प्रस्णों थे आगळवदी, अंगत जिवनना प्रस्णों मा सीधी दरकार पण छे, घणिवार पूरी कंसंस हाथे सला पण आपे छे, पन अहीना कोई प सालीन औने भद्र रही हा पन एकवार गांधी जी साथे तेमने भृकुटी तानी छे औने बिजी खास वाद छे केटला आई पत्रों मां कनेयलाल मुनसी न उल्लेक छे पन तेमने मुनसी जीने एक पन पत्र लख्वा ना थे वोई पन ना अंगत विहवार अने प्रगट विचार मां ए महत्वनु छे के ते कोने पत्र लख्वा के न लख्वानु पसंद करे छे जेमने उमा संकर भाई पत्र लखवा पसंद नती करया अथवा एवा संयोग तेमना माटे निर्माया नती तेमा आम तो सुरेज जोसी सहीत ना भी जापन छे उमा संकर भाई हरिस्तंद्र बट साथे ना एक पत्र मा उगणिसों चुमाडिस मा लखे जे एक वाद नो कहुंतों दील चोरी लेखाई अने कड़वास तुम्हारा स्वभावनों अनिवारिया अंस छे पण आवी स्वगोतोक्ती ने उमा संकर भाई ने जाहर व्यक्तित्व साथे जोडी ने प्रमारी सकाई एवी छे करी घणिवार पत्र मां अंगत्ता जुडी रित्ते व्यक्थाती होई छे आ पत्रों निमित्ते केतला आक सुत्रात्मक विधान पन प्राप्त थाई छे एक नहानू उस्तक थाई छे केतला बढ़ा एवार तेने पन आपने पत्र लेखन ने प्राप्ती तरिके जोवा जोई जेम के एक मानस बिजाने समझे एने जहुँ आस्वासन गणों जुडी पचे बिजु छे जे आपनों भाईबन आपना थी थोड़ा अंतर पर छूटो पड़ी गयो होई तेनू स्मर्ण रुदई में राठू तेनों पिछोन पकड़वो कदी पकड़ायो पण छे अने खोस रेवो बिजु एक छे सामा जीवो पण मानवी छे अधी मानवी न थी ए जो योग्य प्रति सब्द न आपी शके के मोडो के मोडो आपे तो आपने एमनेक शमा करवी जोईए बिजु छे बिजावने चाई है प्रणईने पात्र बनाविये एपन जरूरी छे बन्ने वस्तुवो साधी रुदई वृत्तिनों साम्मन जस्य केडव मेडवू जोईए उमा संकर भाई बहु सार्पली निरिक्षणों करी शके छे निक तेने फिलोसोफिकली मुकी शके छे सही त्यना बधास्वरूपो अमुप्रकार नी अभिवक्ति प्रगटवा नती देता पत्र लेखन मा क्यारेके शक्या छे बाकी अहीं प्रगट पत्रों मा जे मुद्दानी जीकर वारम वार आवे शे ते पन जरा नोंटिये उमा संकर भाई स्वरूथी उतानी कृति या लेखना अनि एरी ते प्रकाशक जो पुस्तक प्रगट करे तो तेना पूरस कारना खुब आग रही शे स्वरूमा स्पष्टता करीले चे के तमें केटला टका आपसो आ टका वाड़ी वार तमें आखा पुस्तक मा अनेक पत्रों नी अंदर वारम वार जुदी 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 ते आवे चे अने पची एवापन त्रणेक पत्रों सामिल चे जेमा तेमने संस्कुर्ती मा प्रगट करेली कुर्ती के लेख माठे पुरसकार मुकलानी विगत होई पुरसकार ने तेवो लेखक ना अधिकार तरीके जुए चे अने तेमा समाधान चलावीले तेवा नत उमार संकर भाई ना पुस्तेक ना संपाधन मा केवी सामगरी होई जे तेवीशे पन खुब समाँ चे जेमके हरिस्चंद्र भट्ट ने तेवो सुचन तरीके लखे चे तमारों जे प्रकिर्ण कावियोनों संग्र ठाई तेने बने तेटलों संबुर्ध करवा प्रयापन क कर जो नोन पर्सोनल लागे तेवा साला पोएम्स आमा मुकवामा आवे तो खोटुद नहीं तेमने ज एक बिजा पत्रमा लखे छे आखा संग्रमा एक बे चीज तो एवी होवी जो ये के जेने लिदे संग्र अनिवार्य बनी रहे संग्र करवोज पड़े तो आप्रकानी शभालता गणिवकर संपादोको नथी रागता के महरू पुस्तक सामा आटे महत्वनों बनी रहे तो कितली के वी रेतना वोटो मारा सामिल करवोज जो एके जे होई तो अभिपधी काड़ जी आमना माँ छे पन उमासंक्र भाई विदेशी साहित ना केवा मोटा वाचक छ ते तमने हरिश्चंद्र भट साते ना पत्र विवाबार मा सतत्पमा शे उस्तोको मेडवा तेवो योजना बनावे शे ने दर वखते वाचेला पुस्तक विशे नोन करे शे भारती साहित ना वाचक तरीके तमे तेमने गणा विश्यको तेवो एक्केई उल्लेक न थी पन रमणलाल सोनी साते संबन चे ने टागोर ना वाचक चाहक होवाना उल्ले खावे छे उमाशंकर भाईये पछीती मराठीना कवियो ना अनुवाद ग्रंत करेला ते अपड़े जानिये छे तेमने अनुवाद करवा पसंद करिया ते संस्तुरुद मादी करिया ने भारती भ बाशानों सास्त्र समझवा जैये तो सहजे भगिनी भाशावनों पन जानी लेवु रही हो नहीं एक लिंग्विस्टिक तरीके नी तेमनी संफान्ता पत्रमा प्रगठ आईजे बाकी घुद्रयाती साहीत्या परिशद तेना प्रमुक्पद अने मुन्सिना अधिपत्य व पुछे शे एक अमदावादमा साहीत्य परिशद भराई त्यारे आपे साक्सोरों सामे बढ़ापा कारेला के आपने तो कोश्याना घीत जोईये शे वगेरे वगेरे आजे दोडेक दसका पछी अमदावादमा एद परिशद ना प्रमुक्प तरीके जवा माटे आपनी ब सुद्रती रिते महत पामती परिशद ने प्राण वायू आपवा आप समय काड़ो नहीं आवा घणाच आपखा छे साथे जुनी कंसंच छे आप प्रमुक थावो छो तो समय को पत्रों मा पुरसकार पध्दती व्यापक करावी शक्सों साहीत्य परिशद ने साहीत्य नी परिशद बनाविशक्सों कालेल करने जेक पत्रमा मुनसी परिशद वाड़ा मुनसी विशे लखे छे के मुनसी विशे के ए सहयोगी ओ सह कारिय करता होने नहीं पन अनुग होने अंडर डोक्स ने इस्ता होई छे काम पत्य केरिना चुसाईला छोडिया नी पैठे फैकी देवा तिमाईला छे वड़ी लखे छे श्री मुनसी नी चुंगाल मा अमारा जिवा मानोसो आविशके एम न थी इमने स्वयम ओछू फ्लोटिंग करियो न थी अमेशाव जैये तो आबात बचावी ले वदावी ले और सुध्रे कदी बहुँ मोडा मानोसो विशे निंदा करनार जितला संबढनार पॉन दोस पात्र एटले बन करो गुजराती साही चे परिशद एक जाहर संस्था छे अने लोक्षाही रसम न आग्रेही उमार्शंकर आवा सवालो न करे तो जास्चरिया पत्र स्वरूपने रस्प्रद वात एछे के दरेक पत्रे कोई नवाक आको साथे कोई नवी वातनों संदर्ब जागे उमार्शंकर भाईया लखेला पत्रो फक्त मित्रों ने संबोधिने न थी बडवन्तराई ठाकोर, किस्टन सी चावडा, जवर्जन मेगानी ने ये छे भुर्गुरा, एंजारिया, रसिक लाल पकी, परिक वगेरे ने ये छे गजलकार आसिम रांदेरी साथे नाई तराण पत्रों छे उग्रिसो चालिज एक्तालिसना वर्षो नाचे गुजर्यात मा गजल स्थापना नो ये समय छे अने उमार्शंकर भाई मुशाईरावों मा सामिल थाई छे मुंबई मा योजाईला मुशाईरामा आवेला भावक ने जोई के वो उदगार काड़े छे मुंबई नी मुस्लिम जनतानो कवीता प्रेम उभरातो जोए अने आपड़ी कवीतानो उज्वड भविश्य जोड़ों उमा संकर भाई जोटिंद्र डवे चंची महता वगेरे प्रसिष्ट साहित्य साथे नी ओड़क धरावनारा पन ए समय घजल मुशाईरा साथे संबन केडवे छे ए पन एक स्वरुक स्थापनाना समय नी एक गटना केवाई पत्र संकलन विशे बोलती वेड़ा एक मुझमन सतत रहेके तेमा संदर्वीना आपने समझवानों होई हकी काते तो नंदिनी जोशी औने देविंद्र जोशी ना आ पत्रो ग्रंत ने संबधन कई शकाई टेम नाथी भक्त संकलन छे पत्रों मा आवता प्रसंग संदर्प नाम संदर्प निरीक्षण नोंध संदर्प स्पष्ट न थता वाचन अधुरूर रहेछे पन जे काई सामगरी छे तेना अधारे पमाई छे ते एक उमाशंकर भाई पोतानी रचाथी कुर्तियो औने मित्रों नी कुर्तियो विशे सतत उत्तम विवेचन द्रश्टी साथे समवाद रचे छे गणिवार आकरापन थाई छे सुंद्रम ने लखे छे तमारी वार्ताव विशे एपोलोजिक थाया विना कौं के एमनेस गैची स्थता तमारे बचावी जोई है पची उमेरे से टेकनिक खातर तमें वर्ल्ड स्टोरीज अने मौपासा तदन आधना अंग्रेजी स्टोरी आईटरस नो काम करी जुओ तो ये महनत फ़र्चेज आवी टिपपन ते ओ हरिचंद्र बढ़ साथे बढ़ करेज एक वार आपना आ उमार संकर भाई चंची पर भढ़केला मिगानी पर टोक माटे चंची ए रेडियो पर बोलावेला पण उमार संकर भाई गया तो टोक के केंसल हती ने चंची पोटेक बोली गयेला मिगानी बाई मिगानी बाई ने पत्र मा लखे चे ताहीम करता पाक ललाग वहलो जई पहुंता खवर पड़ी कि मारी टोक केंसल थाई चे आपना चंद्रवणन तो पछीट जांबढ़ू कि वाचस्पती ओते ओचर्या हता पत् मजा आचे अहु आत्मकथा माननों आवे परंतु उमासंकर भाई जवर्चन मेगानी आने हरिच्चनर बटना अंगर जीवन संदर पे जियारे लखे चे त्यारे उंडी समझ अने सम वेदन साथे प्रश्णो उकेलवा माटे लखे चे एम करता तेवो कोते गायल पन थाई मेगानी ने तेवो लखे चे तमारा सांसारिक जीवननों आन्स तमारी अनिच छाए अने कोई अन इवारे रितेज मुँ जानवा पाम्या एहने विशे अनिक वार विचार आवे चे तमारा सिवाई कोई साथे ए विशे वाद पन करी शक्टो ना थी हजी मने मनमा उंडे- पत्र मा लग्न जीवन विशे एक निरिक्षण आलेखे जे लग्न जीवन नी नवका एक खड़कु परज हम्मेश बांगती होई छे मने आपनी हिंदू कुटों व्यवस्था जुनी के नवी नुँ एज अक्षम्य लक्षण लागे जे हरिस्चंद्र भड स्वाथे ना पत्र मा तेवो प्रेम तत्वनी वाद जरा जुडी रिते नोधे छे पूरुकरू बेपेच छे प्रेम विना प्रतिवा सर्जप प्रतिवा सहज अंकुरित ठती नती ए साचु छे मानस प्रेम माथी सिखे छे अने हूं थोड़ाक अनुभव पर्थी पन सिख्यो छे एक एवो चीद व्यापार छे कि मानस मुडिया माथी उख्डी जाई छे हवे जो मानस पाचोप परी मुडियू क्याक नाकी शक्यो तो तो जीती गयो इडर योगाट हरिश्चंद्र भटना तो तेवो अंगत प्रेम प्रसंग माँ पड़िया छे ते वखक ना आ प्रकार ना सबंद सामानी रिते खुप चूप रहना रा सर्जो को तेनी वच्चे आ प्रकार नो जहार संवाद थाई तो आपने किट्रूप नव पन प्राप्त थाई छे वह मानू शुके अभे वीचा बेपेच छे पर जवाद हो पछी वाद है है